Hello everyone, welcome to my channel. और आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे G-protein-coupled receptor के बारे में, जिसका नाम है GPCR। तो GPCR के बहुत सारे नाम होते हैं, जैसे कि these are also known as alpha helical receptor, यानी कि कुछ ये हेलिकल टाइप्स में दिखते हैं, तो इसीलिए इसका नाम है अल्फा हेलिकल रिसेप्टर। फिर है सेवन ट्रांसमेम्ब्रेन रिसेप्टर। तो मेम्ब्रेन क्या है? सेल मेम्ब्रेन, जिसे हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी बोलते हैं, बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन बोलते हैं। तो उस पर क्या होता है, सात बार जो है ट्रांस सेल मेम्ब्रेन को जो है इस तरीके से क्रॉस करता है, इसीलिए इसका नाम है seven transmembrane receptor, metabotropic receptor, cell surface receptor, यानी कि जो सेल के सरफेस पे प्रेजेंट होता है ये, और गुआनिन न्यूक्लियोटाइड बाइंडिंग प्रोटीन भी कहते हैं, और हेप्टाहेलिकल रिसेप्टर। तो ये सारे नाम है GPCR के। GPCR का काम क्या होता है? It constitute a large protein family of a receptor that sense a molecule ligand outside the cell, extracellular, and activate the inside transduction pathway and give response. It's mean जो GPCR क्या है, एक लार्ज प्रोटीन है, रिसेप्टर फैमिली में पाया जाता है, और साथ में इसका काम क्या है कि जो भी बाहर के environment से मैसेज आ रहा होता है उसको सेल के अंदर जो है पहुंचाने का काम करता है with the help of ligand. तो लाइगेंड्स जब बाइंड करते हैं सेल सरफेस पे, ठीक है, तब उसके बाद से वो इन्फॉर्मेशन जो है उ-, उस लूप में जो है एक्टिवेट कराता है, एक्टिवेट करा के जो है सेल के अंदर इन्फॉर्मेशन को पहुंचाता है। तो इस तरीके से वो रिस्पॉन्स दिखाता है। GPCR जो है हमारे बॉडी में जो है देखने में, स्मेल में जो है हेल्प करता है। कम से कम जो है 800 GPCR हमारे बॉडी में प्रेजेंट है सिर्फ और सिर्फ स्मेल करने के लिए। नेक्स्ट क्या है, they consist of a single polypeptide chain. जो GPCR क्या होता है वो सिंगल पॉलीपेप्टाइड चेन का बना होता है, which has 3 intracellular and 3 extracellular loop. यानी कि जो आपका 7 मेम्ब्रेन यहाँ पे देखिए 1 2 3 4 5 6 7, यानी कि 7 जो है यहाँ पे इस तरीके से क्रॉस करता है सेल मेम्ब्रेन को, और उसके अंदर कितने लूप है, एक है E C F, E C F मतलब कि एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड, सेल का जो बाहर का पोर्शन, और इंट्रासेलुलर फ्लूइड सेल के अंदर का पोर्शन जिसे हम बोलते हैं साइटोसोल। तो जो आपका यहाँ पे 3 इंट्रासेलुलर है, तो 3 बार जो है आपका इंट्रासेलुलर है और 3 बार क्या है एक्स्ट्रा सेलुलर जो है लूप्स बने हुए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से GPCR जो है सेल मेम्ब्रेन के ऊपर प्रेजेंट होता है। It is also called a serpentine because it's look like a snake, या इसीलिए इसको जो है एक सर्पेंटाइन भी कहते हैं, क्योंकि ये कुछ सांप के जैसा दिखता है, मतलब इस तरीके से सांप के जैसा दिखता है, इसीलिए इसको बोलते हैं सर्पेंटाइन। फिर है it has a transmembrane domain, ठीक है, it has 7 transmembrane domain. इसके पास कितना है, 7 जो है ट्रांसमेम्ब्रेन डोमेन्स होते हैं। इट्स मीन जितने भी है यहाँ पे 7 डोमेन्स प्रेजेंट है।
Ligand generally bound the bonded to the GPCR. तो लाइगेंड्स क्या करते हैं, जब कोई लाइगेंड्स आके इस पर बाइंड करता है, ठीक है, लाइगेंड्स क्या क्या होते हैं, वेरियस हार्मोन, कोई भी हार्मोन हो सकता है, ओपियम डेरिवेटिव्स या फिर न्यूरोट्रांसमीटर या कीमो अट्रैक्टेंट्स या फिर ड्रग्स या फिर केमिकल सब्सटेंस, ये सारे चीज़ जो हैं क्या आपके लाइगेंड्स हैं। जब लाइगेंड्स इस पर बाइंड करते हैं, ठीक है, या फिर कोई ड्रग इस पर बाइंड करता है, बाइंड करने कहाँ पे बाइंड करता है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में, ठीक है, सेल के बाहर वाले सरफेस पे जब बाइंड करता है तो ये जो आपका मेम्ब्रेन है, यानी कि ये जो सेवन ट्रांस मेम्ब्रेन है, इसमें क्या होगा, एक्टिवेशन स्टार्ट हो जाता है। जब एक्टिवेशन स्टार्ट होता है तो यहाँ पे यानी कि सी थ्री और सी फोर पे जो है कुछ सब यूनिट्स प्रेजेंट होते हैं। इस सब यूनिट को कहते हैं अल्फा बीटा गामा। तो इस अल्फा बीटा गामा यानी कि जो ये थ्री सब यूनिट्स हैं, इसका नाम है हेट्रोट्राइमर, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हेट्रोट्राइमर। जी प्रोटीन कैसा होता है, मोनोमेरिक जी प्रोटीन और ट्राइमेरिक जी प्रोटीन। तो मोनोमेरिक जो, जो होता है इसमें आपका रैस आ जाएगा, रो आ जाएगा, रैन, रैप, ठीक है, ये सारे एग्जाम्पल हैं। और ट्राइमेरिक में आपका आ जाएगा G alpha S, G alpha I and G alpha Q, G alpha O, ठीक है। तो ये जो चार प्रेजेंट होते हैं ट्राइमेरिक प्रोटीन्स में, यानी कि अल्फा बीटा गामा में। तो यहाँ पे जो है अल्फा के ऊपर जो है ये क्या लगा होता है, GDP, ठीक है। तो GDP जो है अल्फा के ऊपर लगा होता है सी थ्री और सी फोर के पास, ठीक है। तो इसे बोलते हैं सब यूनिट। तो जी प्रोटीन के जो है कुछ टाइप्स होते हैं। तो जी प्रोटीन के कुछ टाइप्स होते हैं G S, G Q, G I, G O, ठीक है। इनका काम क्या है, जी एस जो है एड्रेनाइल साइक्लेज को क्या करेगा, एक्टिवेट कर देता है, कैल्शियम चैनल को जो है ओपन कर देगा, खोल देगा। और जी क्यू का काम क्या है, फॉस्फोलाइपेज को एक्टिवेट कर देगा। जी आई का काम क्या है, एड्रेनाइल साइक्लेज को इनहिबिट करेगा, पोटेशियम चैनल को खोल देगा। और जी ओ का काम क्या है, फॉस्फोलाइपेज सी को जो है इनहिबिट कर देगा और कैल्शियम चैनल को इनहिबिट कर देगा। तो इसका काम अभी हम लोग देखेंगे। तो मैकेनिज्म में क्या होता है कि किस तरीके से GPCR वर्क करता है। तो drug bind with the receptor, drug क्या करेगा, बाइंड करेगा रिसेप्टर के साथ। तो जैसे ही एक्स्ट्रा सेलुलर पे यानी कि सेल सरफेस के जो ऊपर वाला पोर्शन था एक्स्ट्रा सेलुलर में, जब लाइगेंड जो है बाइंड होती है, बाइंड होने के बाद से क्या होगा, current flow through the loops, यानी कि जो सात मेम्ब्रेन सात बार जो क्रॉस किया था उस पूरे लूप के थ्रू में क्या होगा, करंट फ्लो हो जाएगा। फिर उसके बाद से activate the G protein. G protein हमारा क्या था, sub unit alpha beta gamma, तो उसमें एक्टिवेशन आ जाएगा। एक्टिवेट होने के बाद से जो GDP था यानी कि अल्फा के पास क्या था, GDP था, वो रिप्लेस हो जाता है GTP में, यानी कि GDP जब इनएक्टिव फॉर्म में था अब कन्वर्ट हो जाएगा एक्टिव फॉर्म में GTP में। फिर क्या होगा, ब्रेकडाउन ऑफ द ट्राइमर, जो ट्राइमर था अल्फा बीटा गामा का जो ट्राइमर था, सब यूनिट था, ये ब्रेकडाउन हो जाएगा। ब्रेकडाउन होने के बाद से अल्फ़ा GTP के साथ जो है उधर चला जाएगा इफेक्टर ऑर्गन के पास, और जो बीटा और गामा है वो क्या है, डाइमर है। इसका काम क्या है, ये आयन चैनल को रेगुलेशन में हेल्प करेंगे, ठीक है। तो ये साथ में आयन चैनल को ओपन कर देंगे तो कैल्शियम चैनल खुल जाएगा, कैल्शियम जो है इंट्रा एक्स्ट्रा सेलुलर से इंट्रा सेलुलर के अंदर आ जाएगा, और GTP जो है वो क्या करेगा, अल्फा GTP ये एक्टिवेट कर देगा इफेक्टर एंजाइम्स को, इफेक्टर मॉलिक्यूल्स को एक्टिवेट करेगा। एक्टिवेट करने के बाद से ये किसको एक्टिवेट करेगा, AC यानी कि एड्रेनाइल साइक्लेस। ये क्या है, एड्रेनाइल साइक्लेज जो है ये एक एंजाइम है, और पीसी मतलब क्या है, फॉस्फोलाइपेज सी, ये भी एक एंजाइम है, इसको एक्टिवेट कर देगा। एक्टिवेट करके जो है अपना रिस्पॉन्स दिखाएगा। तो एक तरीके से ये दोनों जो है क्या कर रहे हैं, सेकेंडरी मैसेंजर का काम कर रहे हैं, और GPCR जो है इस तरीके से वर्क करता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहले डायग्राम में क्या है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में जब लाइगेंड जो है आके बाइंड कर रहा है, बाइंड करने के बाद से इस पूरे के पूरे जो ट्रांसमेम्ब्रेन लूप है, ठीक है, इस लूप में क्या हो रहा है, एक्टिवेशन हो रहा है, करंट जनरेट हो रहा है। जन-, जैसे ही जब जनरेट होता है, यहाँ पे जो सब यूनिट्स होते हैं अल्फा बीटा गामा, तो अल्फा के पास क्या है, GDP, ठीक है। तो GDP क्या होगा, यहाँ पे देखिए नेक्स्ट में इंट्रासेलुलर में क्या हो रहा है कि जो जी प्रोटीन है यहाँ पे GDP कन्वर्ट हो जा रहा है GTP में, ठीक है। जब जैसे ही GTP कन्वर्ट हो रहा है, कन्वर्ट होने के बाद से कहाँ चला जाता है, ये अल्फा GTP को लेके कहाँ चला जाएगा, इफेक्टर ऑर्गन के पास। इफेक्टर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं इसके पास क्या होता है, कुछ एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि एसी यानी कि एड्रेनल साइक्लेज है, फॉस्फोलाइपेज सी है, ठीक है। तो ये क्या होंगे, एक्टिवेट होंगे, एक्टिवेट होकर अपना रिस्पॉन्स दिखाएंगे। और बीटा और गामा क्या करते हैं, ये आयन चैनल को रेगुलेट करने में हेल्प करते हैं। तो इस तरीके से जो है GPCR जो है वर्क करता है। फिर का, क्या काम होता है इसका कि the G protein float in the membrane with their expose domain lying in the cytosol, यानी कि जो आपका जब एक बार GTP एक्टिवेट हो जाएगा तो एक्टिवेट होता है किसकी हेल्प से, GEF के थ्रू। तो यहाँ पे देखिए GTP जो है GDP, ठीक है, यानी कि जो अल्फा GDP था जब ये ऑन होता है, ऑन होने के बाद से क्या करेगा, कन्वर्ट कर देता है GTP में with the help of GEF। GEF क्या है, ग्वानिन न्यूक्लियोटाइड एक्सचेंज फैक्टर, ठीक है। तो इसके हेल्प से जो है कन्वर्ट हो जाता है GTP में। तो जैसे कन्वर्ट होता है GTP में तो ये इफेक्टर ऑर्गन के पास चला जाता है भाग के। तो जब इफेक्टर ऑर्गन के पास चला जाता है तो वो कुछ सेकेंडरी मैसेंजर को जो है एक्टिवेट कर देते हैं और अपना रिस्पॉन्स दिखाते हैं। Then उसके बाद से जब ये एक्टिवेट हो जाते हैं तो एक्टिवेट होने के बाद से गैप यानी कि गैप की हेल्प से जो है ये क्या होंगे, वापस से GDP में कन्वर्ट हो जाएंगे। गैप हमारा क्या है, guanine activating protein, clear. Then क्या है, G T P A switch protein, तो कुछ स्विच प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं जैसे कि activate GTP, inactivate GDP, मतलब कि जब हमारा GTP एक्टिवेट हो जाता है, ठीक है, और इनएक्टिवेट GDP, तो जब एक्टिवेट हो जाता है तो उसको बाद में जो है क्या होता है कि उसको इनएक्टिवेट करना होता है। तो इनएक्टिवेट किसकी हेल्प से होता है, GTPase enzymes की हेल्प से होता है। Has the intrinsic GTPase activity inactive the G alpha GTP by catalysing the GTP hydrolysis, यानी कि जब एक बार अल्फा जो है, ये अल्फा जो GTP जब एक्टिवेट हो जाता है तो फिर क्या होता है, इसको इनएक्टिवेट करना होता है। तो कैसे इनएक्टिवेट होगा, जब ये GTP को हम लोग कन्वर्ट कर देंगे GDP के फॉर्म में, तो वो क्या होगा, with the help of GTPase enzyme, तो वो कन्वर्ट हो जाएगा आपका वापस से GDP के फॉर्म में। तो जब GDP के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा तो ये वापस से जो है अल्फा बीटा गामा एक साथ आके जुड़ जाएंगे, जुड़ के जो है इस तरीके से फॉर्म हो जाएंगे। तो इस तरीके से GPCR जो है अपना काम करता है। Then क्या है, GPCR produce their action by three pathway. GPCR जो है तीन तरीके से अपना एक्शन परफॉर्म करता है, जैसे कि C A M P pathway, I P three DAG, I P three और डैग पाथवे, ठीक है। तो ये एक तरीके से सेकेंडरी मैसेंजर का काम करता है। साइक्लिक एडिनो मोनोफॉस्फेट, तो ये एक क्या है आपका C A M P pathway, और ये किस पे काम करता है, फॉस्फोलाइपेज सी, फॉस्फोलाइपेज सी, यानी कि जो इफेक्टर ऑर्गन था उसके पास दो एंजाइम्स थे, एक था एडेनाइल साइक्लेज जिस पे हमारा C A M P pathway काम करता है, और दूसरा था फॉस्फोलाइपेज सी एंजाइम जिस पे हमारा I P three और डैग पाथवे काम करता है। तो इस तरीके से जो है हमारा GPCR work करता है। और यहाँ पे कुछ थ्योरेटिकल पार्ट में है, जैसे कि ligand bind result in the GPCR activate. जब लाइगेंड बाइंड कर रहा है, बाइंड करने के बाद क्या कर रहा है, रिसेप्टर को एक्टिवेट कर दे रहा है, वो सातों मेम्ब्रेन जो है एक्टिवेट हो जा रही है। Activate receptor turn on the G protein, यानी कि जब रिसेप्टर एक्टिवेट हो जाएंगे तो क्या होगा, जी प्रोटीन जो है वो भी एक्टिवेट हो जाएगा। G protein turn on the effector, यानी कि जो जी प्रोटीन था अल्फा बीटा गामा था वो क्या करेगा, टर्न ऑन द इफेक्टर, यानी कि यहाँ पे क्या होगा, जो अल्फा बीटा गामा का जो सब यूनिट्स था वो अल्फा के साथ जो GTP है वो कहाँ चला जाएगा, इफेक्टर ऑर्गन के पास। और ये क्या करेगी, इफेक्टर ऑर्गन के पास जाने के बाद से ये एक्टिवेट करते हैं एसी और पीसी जो एंजाइम्स होते हैं उसको एक्टिवेट कर देते हैं और रिस्पॉन्स दिखाते हैं। और ये बीटा और गामा क्या करते हैं, ये रेगुलेट करते हैं, आयन चैनल को रेगुलेट करते हैं। Then उसके बाद से इस तरीके से GPCR काम करता है। फिर क्या होगा, to prevent over stimulation receptor have to be blocked from the continuous to activate the G protein. तो जो लगातार जो सिग्नल आ रहे थे और उसको ट्रांस मेम्ब्रेन जो लूप था, सेवन जो ट्रांस मेम्ब्रेन लूप था उसको एक्टिवेट कर रहे थे, उसको क्या करना है, ब्लॉक करना है, यानी कि प्रिवेंट द ओवर स्टिमुलेशन, जो ओवर स्टिमुलेशन आ रहा है उसको ब्लॉक करना है। तो कैसे ब्लॉक होगा, Desensitization is carried out to the regain sensitivity to future stimuli, यानी कि यहाँ पे क्या होगा, जो अल्फा GTP था, ठीक है, जो कि इफेक्टर ऑर्गन के पास लगा हुआ है तो एक्टिवेट हो गया था, तो इसको जब हम लोग इनएक्टिवेट फॉर्म में करेंगे तो क्या करेंगे, GTP को कन्वर्ट कर देंगे हम लोग GDP के फॉर्म में with the help of GTPase enzyme.
तो यहाँ पे क्या करते हैं, जो GTP अल्फा GTP था, जब ये एक्टिवेट स्टेट में है तो ये GDP के फॉर्म में जो है कन्वर्ट होगा। कन्वर्ट होके क्या करेगा, ये वापस से जो है अल्फा और बीटा जो के पास जो है चला जाएगा और वहाँ पे जाके इनएक्टिव फॉर्म में हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से ये वर्क करता है। The receptor G protein and the effector return to their inactive state, यानी कि अब रिसेप्टर जो था जी प्रोटीन का और जो इफेक्टर थे, इफेक्टर मॉलिक्यूल से वापस से क्या हो जाएंगे, इनएक्टिव फॉर्म में हो जाएंगे, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस था हमारा G protein coupled receptor के बारे में। I hope you will understand what is GPCR. If you like my video please like, subscribe, comment and share. Thank you.